नमस्कार दोस्तों, लल्लू जी की रसोई में आपका स्वागत करता हूँ। दोस्तों, आज की रेसिपी है matar pulao. तो ये matar pulao बनाने में बहुत ही इजी है और ये matar pulao को मैं एकदम खिला खिला बनाने वाला हूँ। तो प्लीज़ इस वीडियो में बने रहिए। अगर ये वीडियो को आपको अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करिएगा और चैनल को Subscribe करिएगा। तो चलेंगे हम यहाँ पर matar pulao बनाने के लिए। मैंने यहाँ पर एक बड़ा सा कुकर ले लिया है। इसमें हम यहाँ पर ऐड करेंगे तीन चम्मच देसी घी। तो देसी घी का मैं इस्तेमाल कर रहा हूँ। देसी घी जब पिघल जाए तब हम यहाँ पर ऐड करेंगे आधा चम्मच जीरा। तो जीरा थोड़ा सा यहाँ पर क्रैश हो रहा है। इसके बाद मैंने यहाँ पर दो तेज पत्ता और पंद्रह से बीस काली मिर्च के दाने लिया हूँ। इसके बाद मैंने यहाँ पर दस लौंग लिया है, दो हरी इलायची लिया है, दो ब्लैक मतलब बड़ी वाली इलायची लिया हूँ। इन सभी को ऐड कर देंगे और फिर उसके बाद हम चम्मच की सहायता से इनको रोस्ट कर लेंगे। थोड़ा सा रोस्ट हो जाएँगे ना तो इनकी खुशबू भी बहुत अच्छी आएगी। इसके बाद मैं यहाँ पर एक बड़ी प्याज को लंबे स्लाइस में इस तरह मैंने कट करके लिया हूँ। इसके बाद मैं यहाँ पर 10 से 12 यहाँ पर मैं ऐड करूँगा काजू। अब हमें क्या करना है, इनको अच्छे से मिक्स करना है। इतना हमें मिक्स करना है जब तक हमारी प्याज का कलर चेंज नहीं होता है तब तक हमें ऐसे ही मिक्स करना है। मतलब हमारी जो प्याज है उसका गोल्डन कलर का नहीं होता है तब तक हमें ऐसे ही चला चला कर इनको अच्छे से पका लेना है। जब हमारी प्याज अच्छे से पक जाए तब हम यहाँ पर ऐड करेंगे आधी कटोरी, यहाँ पर हम हरी मटर ऐड करेंगे। इसके बाद मैं यहाँ पर ऐड करूँगा एक एक गाजर को। देखिए गाजर को मैंने इस तरह टुकड़े कर लिया है, ऐड कर देंगे। ऐड करने के बाद अब हमें क्या करना है, हरी मटर और गाजर को ऐसे ही चला चला कर इनको थोड़ा सा भूनना है। तो हमें दो मिनट का वक्त लग जाएगा इन सभी को भूनने में। जब ये अच्छी तरह से भुन जाए तब हमें यहाँ पर ऐड करना है बासमती चावल। तो ये देखिए दोस्तों, बासमती चावल को मैंने अच्छे से चुन के दो बार पानी में अच्छे से वॉश करके लिया हूँ और इसको ऐड कर देंगे फटाफट। ऐड करने के बाद अब इस चावल को अच्छे से भूंजेंगे ताकि स्वाद अच्छा आए pulao का। तो ऐसे ही आपको चलाना है लगभग दो मिनट तक ताकि जो चावल है ना उसमें अच्छे से खुशबू आ जाए। तो अच्छे से ये भून गया है। उसके बाद मैंने एक कटोरी में चावल लिया था, उसी कटोरी से मैं यहाँ पर एक कटोरी पानी ऐड करूँगा। अगर आप कुकर में बना रहे हैं तो आपको एक कटोरी चावल और एक कटोरी पानी ऐड करना पड़ेगा। और अगर कढ़ाई में बना रहे हैं तो एक कटोरी चावल और दो कटोरी आपको डालना है पानी। अच्छे से मिक्स कर देंगे और मिक्स करने के बाद अब हम यहाँ पर डाल देंगे नमक। और नमक ऐड करने के बाद अब हम यहाँ पर डाल देंगे हरी प्याज, जो उसका ऊपर वाला पार्ट होता है हरा हरा, उसको हम यहाँ पर ऐड कर देंगे। ऐड करने के बाद अब हमें क्या करना है, इनको अच्छे से मिक्स कर लेना है अच्छी तरह से। और मिक्स करने के बाद अब हम क्या करेंगे, इसको पकने के लिए छोड़ देंगे। तो हम यहाँ पर लगा लेते हैं कैप। कैप हम अच्छे से लगा के फिर उसके बाद हम सीटी लगाएंगे और उसके बाद हम एक सीटी तक बजने तक हम यहाँ पर इसका वेट करेंगे। जब एक सीटी अच्छे से बज जाए तब हमें समझ आना है कि हमारा जो matar pulao है ना वो अच्छे से पक गया है। तो सीटी बज गई है, ठंडा होने के लिए रख देंगे। जब ठंडा हो जाए तब हमें क्या करना है, चेक करना है सीटी उठा के, और फिर कैप को निकाल देना है। और फिर हम चम्मच से ऐसे चला लेंगे। तो देखिए दोस्तों, एकदम खिला खिला यहाँ पर matar pulao बन के एकदम से रेडी हो गया है। थोड़ा सा गर्म है यहाँ पर, तो इसको हम क्या करेंगे, ठंडा होने के लिए रख देंगे ऐसे ही, और ये एकदम खिला खिला दिखेगा। ये देखिए दोस्तों। और फिर उसके बाद हम यहाँ पर एक प्लेट में निकाल लेंगे, जैसे कि आपको मैं ये देखिए दोस्तों, बहुत ही अच्छा ये दिख रहा है ना matar pulao. आप इस तरह बनाइए और इन्जॉय कीजिए। तो matar pulao का वीडियो आपको कैसा लगा? अगर अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करिएगा और चैनल को Subscribe करिएगा। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में।